गाइस कहा जाता है कि Venom 3 जो है, उसकी एंडिंग सबसे ज़्यादा इमोशनल है। मुझे भी देख के ऐसा ही लगा, लेकिन उसका जो एंड क्रेडिट सीन है, उसके बाद मैं समझ गया कि आगे क्या पॉसिबिलिटी होती है और मेरी सैडनेस थोड़ी सी जाके कम हो गई थी। हालाँकि जब मैंने पहली बार रोटन टमाटो पर रिव्यूज़ देखा, तब मेरे दिमाग में थोड़ी बहुत शंका आई कि आखिरकार ये मूवी अच्छी होगी कि नहीं, और सरप्राइजिंगली ये वेनम लेट there be carnage से अच्छी थी। और यहाँ पे हम लोग बहुत सारे स्पॉयलर्स की बात करने वाले हैं, क्योंकि उसके बाद ही आपको पोस्ट क्रेडिट सीन समझ में आएगा और आप लोग आगे भी समझ पाएँगे कि आगे की पॉसिबिलिटी क्या है। तो अगर आप लोग ने मूवी देख ली है तो आप सबका वेलकम है, जिन्होंने नहीं देखी है उनका भी वेलकम है, लेकिन भाई पहले बता दे रहा हूँ स्पॉइलर अलर्ट है। और यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि आखिरकार ये मूवी कहाँ पे एंड हुई है। तो सबसे पहले अगर आप लोग ने मूवी देखी तो आपको पता होगा एडी ब्रॉक के पास अब वेनम सिम्बियोट नहीं है। एडी ब्रॉक बिल्कुल एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग बन गया है। हालाँकि जो एंड में मोन्टाज हम लोग को दिखाया गया था वेनम और एडी के रिलेशनशिप का, वो लिटरली ऑडियंस को काफ़ी ज़्यादा इमोशनल करता है, लेकिन कहीं ना कहीं ऑडियंस को उम्मीद है कि वेनम और एडी दोबारा मिलेंगे। लेकिन जो कोडेक्स की बात हो रही थी, जो कि नल स्टार्टिंग में बताया था कि वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसकी फ्रीडम के लिए, वो अभी तक उसको नहीं मिला है। और जैसा कि हम लोग उस सीन में देख भी सकते हैं कि नल अभी भी बंधा हुआ है, बैठा हुआ है, लेकिन उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है और वो किसी से बात कर रहा है। अब यहाँ पे वो किससे बात कर रहा है? वो पूरी अर्थ से बात कर रहा है, जिस अर्थ पे वेनम और एडी रहते थे, कि उनका चैंपियन अब हार चुका है या फिर क्या ख़त्म हो चुका है। क्योंकि एडी और वेनम अपने आप को रखवाले कहते थे, एक तरीके से वो अर्थ के चैंपियन थे और उनका ये ड्रीम था कि वो अर्थ की रक्षा करेंगे। लेकिन उनमें से एक वेनम अपना सेक्रीफाइस कर दिया और वेनम के बिना एडी इस समय कुछ नहीं है, यानी कि अब अर्थ पहले जैसी नहीं रही, वो सेफ नहीं है। और यहाँ पे नल भले आज़ाद नहीं हो पाया है, लेकिन वो उस वर्जन की अर्थ से अपना बदला लेना चाहता है जैसे तैसे। अब बदला लेने के पास नल का एक ऑप्शन है कि वो और जेनोफेज को भेजेगा और वो लोग अर्थ को पूरी तरह बर्बाद कर देंगे, या फिर नल के कुछ और प्लान्स भी हो सकते हैं। क्योंकि एक चीज़ तो वो क्लियर कर दिया है पोस्ट क्रेडिट सीन में जाके कि नल अभी भी आज़ाद नहीं है। भले वो कुछ और मॉन्स्टर को भेज के अर्थ से अपना बदला ले सकता है क्योंकि उसे कोडेक्स नहीं मिला है, लेकिन इन सब के अलावा यहाँ पे सोनी पिक्चर्स और क्या बताना चाहता है ये हम लोग को बाद में पता चला। अब यहाँ पे आप लोग को याद होगा वो जो बारटेंडर वाला सीन था जो कि हम लोग को Venom 3 में दिखाया गया था, जहाँ पे वेनम का एक सब पार्ट था और उसे बाद में कैप्चर कर लिया गया था, वो अभी आज़ाद है, खुल गया है क्योंकि उसे डिस्ट्रॉय होते हुए नहीं दिखाया था, और उस सब पार्ट से जाके एक कॉकरोच अटैच हो गया है। यानी कि ये वेनम का हम लोग पुनर्जन्म कह सकते हैं, या फिर वेनम का सब पार्ट है जो कि एकदम वेनम जैसी प्रॉपर्टीज़ रखता है, लेकिन ये रियल वेनम नहीं है क्योंकि जो रियल वेनम है वो ऑलरेडी अपना सेक्रीफाइस कर चुका है, ऐसा ऑडियंस को लग रहा है।
अब यहाँ पे वो सब पार्ट में कितनी वेनम की मेमोरीज होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन अभी जो सब पार्ट जो कि कॉकरोच से अटैच हुआ है वो आगे जाके किससे बॉन्ड होगा। और यहाँ पे एक और चीज़ है कि अगर वो सब पार्ट एडी ब्रॉक से बॉन्ड होता है तो ये पुराना वाला अगर वेनम नहीं उसका सब पार्ट है तो क्या वो कोडेक्स दोबारा एक्टिवेट हो जाएगा? और अगर ऐसा नहीं होता है तब एडी और दूसरा जो नया वेनम है वो बिल्कुल सेफ होंगे। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग Guardians of the Galaxy volume one में चलते हैं, जहाँ पे जो मेन ग्रूट है वो ख़त्म हो गया था, लेकिन उसका एक पार्ट से हम लोग एक मिनी ग्रूट को उगते हुए देखे थे। हालांकि उसके अंदर भी ग्रूट की सारी प्रॉपर्टीज़ थी, लेकिन वो ऑल टुगेदर बिल्कुल नया था, यानी कि जो ओरिजिनल ग्रूट था ख़त्म हो गया था, उसके पार्ट से एक नया ग्रूट निकला जो कि बिल्कुल उसके जैसा था, लेकिन बाद में जाके थोड़ी बहुत उसमें चेंजेस भी आए थे जिस हिसाब से वो इवॉल्व हो रहा था। उसी तरह हम लोग वेनम के सब पार्ट को भी मान सकते हैं, यानी कि अगर अपना ओजी वेनम लिटरली अपना सेक्रीफाइस कर दिया है और वो जो सब पार्ट जो मूवी के स्टार्टिंग में लोग को दिखाई दिया था वो कॉकरोच के साथ जाके बॉन्ड हो गया है, बाद में वो एडी ब्रॉक के साथ बॉन्ड होता है, तो थैंकफुली कोडेक्स ना जनरेट हो क्योंकि ऑल टुगेदर एक नया वेनम है। अब लिटरली यहाँ पे दोस्तों अगर आप लोग कंफ्यूजन देखेंगे तो तब आती है जब मूवी के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं जब एडी ब्रॉक अपनी यूनिवर्स में वापस जा रहा है तो वो पोर्टल के थ्रू खिंचा चला जाता है, और वहीं अगर हम लोग स्पाइडरमैन नो वे होम का पोस्ट क्रेडिट सीन देखते हैं तो वो एडी ब्रॉक बाकी कैरेक्टर्स की तरह जैसे धुएं में या फिर लाइट के रूप में उड़ता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पे ये दोनों चीज़ में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है। प्लस वो जो सब पार्ट पकड़ाया गया है वो वेनम के यूनिवर्स में था ही, प्लस एमसीयू में भी वेनम का एक सब पार्ट है। तो यहाँ पे सोनी और मार्वल स्टूडियोज़ मिलके क्या करने वाले हैं आगे जाके और ऑडियंस को ये सब कैसे एक्सप्लेन करेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। यानी कि वेनम अभी भी जिंदा है अपने सब पार्ट के थ्रू सोनी यूनिवर्स में भी, और वही मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में भी उसका एक पार्ट बचा हुआ है। यानी कि स्पाइडरमैन को तो वेनम सिम्बियोट मिलेगा ही और एडी ब्रॉक शायद दोबारा एक नया वेनम से अटैच हो जाएगा। लेकिन जिस तरीके से बाकी सिम्बियोट्स के साथ हुआ है उसे देख के ऑडियंस को थोड़ा दुख लगा होगा। हालांकि उनको नए होस्ट मिल गए थे और वो वेनम और एडी की काफ़ी ज़्यादा मदद भी किए थे, लेकिन जिस तरीके से वो जेनोफेज के हाथों मारे गए वो देखने में लिटरली काफ़ी ज़्यादा पेनफुल था। खासकर लैशर जो कि एक अच्छा सिम्बियोट था, वो भी एडी की स्टार्टिंग में हेल्प कर रहा था, लेकिन उसका तो इतनी जल्दी काम तमाम हुआ कि ऑडियंस हैरान की हैरान रह गई कि आखिरकार ये क्या हुआ। यानी कि लिटरली देखा जाए अभी उस अर्थ पे सिर्फ दो सिम्बियोट हैं, एक एग्नी का जो कि पर्पल वाली सिम्बियोट हम लोग को दिखाई दी थी जिसके साथ लाइटिंग स्पीड वाली पावर्स भी है क्योंकि उस लड़की पे बिजली गिरी थी मूवी की स्टार्टिंग में, या फिर कह सकते हैं बचपन में जब वो अपने भाई के साथ बीच पे घूम रही थी, या फिर यहाँ पे एक जो सब पार्ट है जो कि बिल्कुल एक नया वेनम है वो। अब यहाँ पे बहुत सी ऑडियंस ये थ्योरी लगाने की कोशिश कर रही है कि यहाँ पे वेनम एंड में जब एसिड में जल रहा था तो वो अपने आप को कॉकरोच में ही बाइंड कर लिया था। तो अगर चलिए हम लोग उस थ्योरी को मान भी लेते हैं कि वेनम अपने आप को कॉकरोच में बाइंड कर लिया था, तो उस सैंपल का क्या हुआ जो कि पहले से लैब में कलेक्ट करके रखा गया था बारटेंडर वाले सीन में, वो भी तो उसका भी तो कुछ होना चाहिए। तो यहाँ पे दूसरी थ्योरी से काउंटर अटैक करके ये कोशिश करती है, बोलती है वो सैंपल ऑलरेडी लैब में जल चुका है और ये जो कॉकरोच के साथ बाइंड हुआ है ये अपना ओजी वेनम ही है। तो अगर ये ओजी वेनम वापस से एडी के साथ बॉन्ड होगा तो कोडेक्स दोबारा एक्टिवेट हो जाएगा और फिर से वही सब तबाही शुरू हो जाएगी जो कि हम लोग को अभी मूवी में देखने को मिली है। तो मेरे हिसाब से ये थ्योरी शायद सही ना हो, बल्कि वो जो नया वेनम वाली थ्योरी है उसके सब पार्ट की वो ज़्यादा मैटर करती है। लेकिन हाँ, कोडेक्स वाली बात अभी भी अनक्लियर है। ये कम्प्लीटली सोनी पिक्चर्स और उनके राइटर्स पे डिपेंड करता है कि अगर आगे जाके वेनम और एडी को बॉन्ड करते हैं तो क्या वो दोबारा कोडेक्स एक्टिवेट करते हैं कि नहीं। और अगर कोडेक्स एक्टिवेट नहीं हुआ तो नल अपने मॉन्स्टर को भेज के अर्थ से ज़रूर बदला ले सकता है, लेकिन नल की आज़ादी कब होगी इसको कहीं ना कहीं सोनी पिक्चर्स को एक्सप्लेन करना पड़ेगा, क्योंकि एंड में अगर हम लोग मान लेते हैं कि वेनम जा तो रहा है लेकिन किसी तरह कोई जेनोफेज वो कोडेक्स हासिल करके नल को भेज दिया है या कुछ भी ऐसा दिखाया है जिससे नल आज़ाद हो जाए, तब वो पोस्ट क्रेडिट सीन और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता कि नल आज़ाद हो गया, वो आगे क्या कर सकता है। लेकिन ऐसा कुछ टेक्निकली दिखाया नहीं गया तो ऑडियंस में ये क्यूरियोसिटी बनी रहेगी कि नल का spiderman 4 में कैसे रोल हो सकता है। क्या यहाँ पे कोई ऐसी सिचुएशन आएगी कि पीटर पार्कर मरने वाला हो और उस यूनिवर्स में जो वेनम का नया सब पार्ट है वो उसे दोबारा जिंदा कर और उस हिसाब से एमसीयू में वो कोडेक्स एक्टिवेट हो जाए, जिसकी वजह से अब नल यहाँ पे टॉम हार्डी के वेनम के पीछे नहीं बल्कि पीटर पार्कर वाले वेनम के पीछे पड़ेगा जो कि एमसीयू में एग्जिस्ट करता है। और इसी तरह स्पाइडरमैन वर्सेस नल की कहानी शुरू हो सकती है। और अगर मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट रहा और कोई मार्वल ने कोई लॉजिक लगाया तो अपना जो एडी ब्रॉक है वो नए वेनम सिम्बियोट के साथ आके स्पाइडरमैन की हेल्प कर सकता है, जिससे वो मूवी और इंटरेस्टिंग हो सकती है और कहानी को एक नया मोड़ मिल सकता है। क्योंकि नल की आज़ादी कैसे होगी ये अभी भी कन्फ्यूजन है और नल वर्सेस स्पाइडरमैन कैसे दिखाया जाएगा उस पर अभी भी सवाल उठ रहे हैं। वेल, फिलहाल आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये मूवी कैसी लगी और आपके दिमाग में क्या थ्योरी चल रही है, आपका मन क्या कह रहा है कि आगे की पॉसिबिलिटी क्या होगी। और क्या इस वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जाइएगा।